एक्सपीरियंस का क्या महत्व होता है आज आरसीबी और भारत के ग्रेट बल्लेबाज virat Kohli ने साबित कर दिखाया है। इस सीजन बुरे दौर से गुजर रहे विराट ने सबसे अहम मुकाबले में आखिरकार एक ऐसी पारी खेली जिसने न केवल आरसीबी और भारतीय क्रिकेट फैंस के चेहरों पर मुस्कान बिखेरी, बल्कि अपनी बड़ी पारी के दौरान the run machine Kohli ने एक ऐसा नायाब रिकॉर्ड बना डाला है जिसे तोड़ना अब किसी के लिए भी आसान नहीं रहने वाला है। तो आखिर Kohli के नाम हुई कौन सी विराट उपलब्धि, इस रिपोर्ट में हम आपको देंगे पूरी जानकारी। टाटा आईपीएल के सबसे अहम मुकाबले में आरसीबी का सामना टेबल टॉपर्स gujarat टाइटंस से था, जहां ये मुकाबला bangalore के लिए टूर्नामेंट में बने रहने के लिए आज से जीतना काफी जरूरी था। ऐसे में इस बड़े मुकाबले में उनके सबसे बड़े खिलाड़ी virat Kohli भी अपने पुराने रंग में लौटते हुए नजर आए। वानखेड़े स्टेडियम में पहले बल्लेबाजी करते हुए हार्दिक पांड्या के शानदार अर्धशतक की बदौलत गुजरात ने बेंगलुरु के सामने जीत के लिए एक सौ उनहत्तर रनों का चुनौतीपूर्ण लक्ष्य रखा था, लेकिन इसके जवाब में किंग Kohli ने आखिरकार अपना विराट अवतार धारण कर लिया और अपने पहले ओवर से ही ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए गुजरात टाइटंस की टीम को बिल्कुल ही बैकफुट पर धकेल दिया। Kohli आज अलग ही मूड में बल्लेबाजी करने उतरे थे और कहीं ना कहीं भाग्य भी आज आरसीबी के सबसे बड़े बल्लेबाज के साथ था। उन्होंने अपने पुराने अंदाज में गेंदबाजों पर धावा बोलना शुरू कर दिया। किंग Kohli ने खतरनाक रुख अख्तियार कर लिया, चाहे मोहम्मद शमी हो या फिर कैप्टन हार्दिक पांड्या, सभी को बराबर अंदाज में रिमांड पर लिया और बेंगलुरु के लिए एक करो या मरो के मुकाबले में शानदार अर्धशतक लगाकर आरसीबी की जीत की नींव रख दी। इसके अलावा अपनी एक मैच विनिंग पारी के दौरान किंग Kohli आईपीएल इतिहास की दूसरी पारी में 3000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं, जबकि किसी एक फ्रेंचाइजी के लिए 7000 रन पूरे करने वाले भी वो पहले बल्लेबाज बने हैं। तो दोस्तों, आप विराट की इस पारी को 10 में से कितने अंक देना चाहेंगे? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे YouTube channel Cricket In India को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।